Raw, जिसको शायद मैं दुनिया की सबसे डिस्टर्बिंग फिल्म का टाइटल दे सकता हूँ, ऐसी कहानी जिसको सुन के आपके पेट में गुड़गुड़ हो सकती है। फिल्म की शुरुआत एक खतरनाक कार एक्सीडेंट से होती है, जिसमें जानबूझकर रोड के साइड चलने वाला कोई बंदा गाड़ी के सामने छलांग मार देता है, जिससे कार आउट ऑफ कंट्रोल होकर पेड़ से टकरा जाती है। बस इस कार वाली इन्फॉर्मेशन को अच्छे से याद रखना, वीडियो में तुमको कहानी समझने के लिए आगे काम आएगी। फिर एंट्री होती है हमारी मेन कैरेक्टर की, जस्टिन, जो एक प्यारी भोली भाली सी मासूम सी लड़की है, जो स्कूल ख़त्म करके कॉलेज लाइफ में एंट्री मारने की तैयारी कर रही है। इससे जुड़ी एक ख़ास बात है जिसको जानना बहुत ज़रूरी है। ये बंदी अपनी फूड हैबिट्स को लेकर काफ़ी सीरियस है, मतलब प्लेट में सिर्फ वेजिटेरियन खाना चाहिए, अगर नॉनवेज खाओगे तो ये वहाँ से रफू चक्कर हो जाएगी। कॉलेज में जस्टिन का स्वागत कुछ सीनियर्स करते हैं अपने खास तरीके से। देर रात सभी जूनियर्स को नींद से उठाकर ज़बरदस्ती एक लाइन में खड़ा किया जाता है और एक सीक्रेट रूम की तरफ बढ़ने का ऑर्डर मिलता है। लेकिन हकीकत में ये कोई रैगिंग वगैरह नहीं है, ये एक ट्रेडिशन है कॉलेज का जो काफ़ी सालों से चला आ रहा है, जिसमें सीनियर्स अपने जूनियर्स को पहली रात पार्टी थ्रो करते हैं। यहाँ पे फिल्म की सेकंड कैरेक्टर की एंट्री होती है एलेक्स, जो रिश्ते में जस्टिन की बड़ी बहन लगती है और कॉलेज में जूनियर की सीनियर्स। ये अपनी बहन को खतरनाक रिचुअल के बारे में बताती है, जिसमें पूरे बैच का फ़ोटो शूट होगा, लेकिन शरीर पर एक ताज़े ताज़े नए नवेले मरे हुए जानवर का खून डाला जाएगा। तो बस अगले दिन एक घोड़े को पकड़कर ज़बरदस्ती उसको टेबल पर लिटाकर उसको सेक्रीफाइस करने की तैयारी शुरू हो जाती है। ऊपर वाले रिचुअल के साथ एक शर्त और है जिसे मानने से जस्टिन साफ इनकार कर देती है। एक गिलास दारू के साथ रैबिट का मीट का छोटा सा टुकड़ा खाना होता है। अब लड़की वेजिटेरियन ठहरी, लेकिन बड़ी बहन करती है ज़बरदस्ती और मुंह में मीट का टुकड़ा डालकर जस्टिन को सीनियर्स के पनिशमेंट से बचा लेती है। बस यहाँ से कहानी धीरे धीरे पलटना शुरू हो जाती है। जब अगली सुबह जस्टिन अपनी बॉडी पर काफ़ी सारे रेड निशान देखकर घबरा जाती है, जैसे मानो पूरी बॉडी पर कुछ अजीब सा रिएक्शन हो गया हो, लेकिन सिर्फ बाहर ही नहीं बॉडी के अंदर भी कुछ गड़बड़ है, क्योंकि वो जस्टिन जो नॉनवेज का नाम सुनकर भाग जाती थी, वो कॉलेज कैंटीन से मीट बर्गर चुराने की कोशिश करती है। तो कभी अपने रूममेट के साथ किसी रेस्टोरेंट के बाहर बैठकर मस्त मीट सैंडविच का स्वाद चखती है। और तो और जब एक रात रूममेट भैया जब गहरी नींद से बाहर आते हैं तो लड़की को फ्रिज के सामने बैठा हुआ पाते हैं, जो मीट ढूंढने की कोशिश कर रही होती है।
अब ये जो भूख है नॉनवेज की इस लेवल तक पहुंच जाती है कि खाने को जब कुछ नहीं मिलता, जस्टिन फ्रस्ट्रेशन और पागलपन में अपने खुद के बाल खाना शुरू कर देती है। फाइनली जब बात हद से आगे बढ़ जाती है तो बड़ी बहन एलेक्स को सब कुछ बताकर जस्टिन उसके रूम में रात गुजारने का मन बनाती है। लेकिन यहाँ होता है अजीबो-गरीब हादसा, जब सीजर से खेलते वक्त गलती से बड़ी बहन की उंगली कट जाती है और जब उसको होश आता है जस्टिन उस उंगली का खून चूसकर उसका मांस खा रही होती है। पर सबसे शौक की बात यह है कि एलेक्स इसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताती और चुपचाप अपनी छोटी बहन को लेकर कॉलेज से बाहर एक सुनसान रोड के साइड में बैठ जाती है। कुछ देर बाद उसी रास्ते से कार गुजरती है और एलेक्स उसके सामने से जंप मार देती है, जिसकी वजह से कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें एक बंदा तुरंत मर जाता है और दूसरा बंदा बेहोशी में तड़पने लगता है। तब आता है फिल्म का सबसे बड़ा ट्विस्ट। तब जस्टिन नहीं खुद एलेक्स उस गाड़ी में घुसकर तड़पते हुए लड़के के सर से मांस निकालकर खाने लगती है। आसान भाषा में कहा जाए तो ये दोनों बहनें कैनिबल ईटर हैं, मतलब वो शैतान जो इंसान का मांस खाता है। इसके आगे क्या हुआ, जस्टिन और एलेक्स का फ्यूचर किस तरफ बढ़ने वाला है और ये रोड साइड मर्डर्स के बारे में पुलिस कभी कुछ पता लगा पाएगी या नहीं? अगर इन सवालों के जवाब तुम्हें खुद ढूंढने हैं तो फिल्म देख लो और वीडियो को इधर ही टाटा बाय बाय बोल दो, लेकिन मेरे शब्दों में एंडिंग सुनना चाहते हो तो वेलकम बैक। एक बार फिर से कॉलेज में नए ट्रेडिशन की शुरुआत होती है, जिसमें सीनियर्स अपने जूनियर्स को पेंट में डुबो के एक दूसरे के साथ कुछ वाइल्ड रिस्की टाइप चैलेंज करने का ऑर्डर सुनाते हैं। जस्टिन को ब्लू पेंट में भिगोकर एक दूसरे लड़के के साथ रूम में बंद कर दिया जाता है, जिसकी बॉडी पर पीला रंग लगा हुआ है। चैलेंज ये है कि कमरे से बाहर निकलने को तभी मिलेगा जब ये दोनों रंग आपस में मिलाकर ब्लू और येलो को ग्रीन में बदल देंगे। इसके बाद जस्टिन उस लड़के के काफ़ी करीब आती है और दोनों फिजिकल होने की कोशिश करते हैं, लेकिन ठीक कुछ मिनट बाद लड़का कमरे से चिल्लाता हुआ बाहर निकलता है, क्योंकि जस्टिन हंसी मजाक में लड़के के होंठ का टुकड़ा खा लेती है, जिससे पूरे कॉलेज के सामने उसका सीक्रेट बाहर आ जाता है और सब लोग उसको हैरानी से देखने लगते हैं। इस सबसे काफ़ी डिस्टर्ब हो चुकी जस्टिन को सहारा देता है उसका रूममेट एड्रियन, जो बाकी सबसे अलग उस लड़के से दूर नहीं बल्कि उसके पास आना चाहता है। बस फिल्म में रोमांस की शुरुआत हो जाती है, लेकिन इस बीच जस्टिन एड्रियन के करीब होती है तो उसको काटकर उसका मांस खाने का ख्याल उसके दिमाग पर हावी होने लगता है, लेकिन वो खुद अपना हाथ काट लेती है और अपने अंदर छुपे बैठे जानवर को शांत कर देती है। बस यहाँ से शुरुआत होती है फिल्म की हॉन्टिंग और दिल दहलाने वाले क्लाइमैक्स की, जब जस्टिन एक कॉलेज पार्टी में शराब पीकर अपना होश खो देती है और उसकी बड़ी बहन जानबूझकर उसको एक डेड बॉडी के पास ले जाकर बैठा देती है और उसका अजीब सा वीडियो शूट करके पूरे कॉलेज में फैला दिया जाता है मजाक उड़ाने के लिए।
फिर होती है दोनों बहनों में पूरे कॉलेज के सामने जानलेवा लड़ाई, जिसमें दोनों एक दूसरे को नोच नोच कर खाना शुरू कर देती हैं। जब जस्टिन के गाल का टुकड़ा एलेक्स के मुंह में जाता है तो होश वापस पाती हैं। फाइनली दोनों बहनें एक दूसरे को माफ़ करके सोने चली जाती हैं। फिर आती है अगली सुबह, जब जस्टिन अपने बिस्तर में आंख खोलती है और बगल में सो रहे एड्रियन को देखकर सब कुछ फालतू बातें भूल जाती है। लेकिन जैसे ही चादर हटती है, एड्रियन का कटा हुआ पैर दिखाई देता है, सिर्फ खून ही खून। बंदा काफ़ी टाइम पहले मर चुका था। खुद को मिरर में देखकर अपने मुंह पर लगा हुआ खून देखकर जस्टिन समझ जाती है उससे गलती हो गई है। तभी पैर में पड़ी एक रॉड दिखाई देती है जिस पर खून लगा होता है। फिर आता है फिल्म का अगला ट्विस्ट, जब उसी रूम में जस्टिन की बड़ी बहन एलेक्स एक कोने में चुपचाप बैठी होती है और उसका मुंह पूरी तरह खून से लाल होता है। मतलब एड्रियन का खून जस्टिन ने नहीं, एलेक्स ने किया था, वो भी इसी रॉड की मदद से। बस फिर क्या था, एलेक्स पहुंच जाती है कॉलेज से सीधा जेल और जस्टिन वापस अपने घर, जहां पापा से एक डिस्कशन के दौरान फिल्म का सबसे बड़ा ट्विस्ट सामने आता है। पापा की बात माने तो जस्टिन को शर्मिंदा होने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो इस बीमारी की अकेली शिकार नहीं है, ये काफ़ी टाइम से उनके परिवार में घुस चुकी है। इसके बाद जब पापा अपनी शर्ट खोलते हैं तो बॉडी पे अलग अलग जगह से मांस के टुकड़े गायब दिखाई देते हैं, मतलब सिर्फ जस्टिन या एलेक्स अकेली नहीं, इन दोनों की मम्मी भी कैनिबल ईटर हैं जो धीरे धीरे अपने पति को थोड़ा थोड़ा करके खाती रहती है। तो दोस्तों यहाँ हुई हमारी कहानी ख़त्म, फुल स्टॉप, दी एंड। अब बताओ कितने लोगों ने स्टार्टिंग कार क्रैश वाले सीन से ये अंदाज़ा लगा लिया था कि इसका कनेक्शन जस्टिन के साथ ज़रूर होगा। वो लोग भी कमेंट ज़रूर करना जो इस धोखे में फंस गए थे कि जस्टिन ने खुद अपने रूममेट का शिकार किया था और उसके पैर को चबाकर अपनी भूख मिटाई थी। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलना दोस्तों।